Salman Khan को मारने वाला गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई की लव स्टोरी, गर्लफ्रेंड के लिए उठाई थी बंदूक। अहमदाबाद की साबरमती जेल में बंद लॉरेंस बिश्नोई का खतरा इन दिनों फिर से Salman Khan पर मंडरा रहा है। हर दिन लॉरेंस का कोई न कोई जाल सलमान के लिए बिछाए जा रहे हैं। लॉरेंस Salman Khan को मारने के पीछे पड़ा हुआ है, जो खुद एक बड़ा गैंगस्टर है, लेकिन इस गैंगस्टर की भी लव स्टोरी है, जिसके लिए लॉरेंस ने पहली बार बंदूक उठाई थी। तो क्या अपनी गर्लफ्रेंड के प्यार में लॉरेंस अपराधी बना? आपको बता दे कि लॉरेंस बिश्नोई का बहुत बड़ा नेटवर्क है कि वे जेल से बैठकर ही सारे काम कराता है। Salman Khan का मारने की प्लानिंग भी जेल से करता है। आज लॉरेंस के नेटवर्क पंजाब, हरियाणा, राजस्थान से लेकर महाराष्ट्र और यूपी तक फैल चुका है। एक बड़े गैंगस्टर के रूप में इसकी भी लव स्टोरी रही है, जिसके बाद ये अपराधी बनता चला गया। स्कूल से शुरू हुआ लॉरेंस के प्यार की कहानी। लॉरेंस को पहली बार प्यार तब हुआ जब वे केवल दसवीं क्लास में पढ़ाई करता था। उसको पहले एक तरफा प्यार हो गया था। इसके बाद लॉरेंस ने उस लड़की को अपने दिल की बात बयां की। लड़की का नाम था काजल। काजल भी धीरे धीरे लॉरेंस से प्यार करने लगी। उस वक्त लॉरेंस अबोहर के कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ता था, जिसके बाद दोनों ने एक साथ बारहवीं की पढ़ाई चंडीगढ़ के डीएवी स्कूल से की। दोनों यहाँ एक साथ एडमिशन लिया। कहा जाता है कि लॉरेंस हमेशा अपनी वीआईपी लाइफस्टाइल के लिए चर्चित था, लिहाजा वह जल्द ही लोगों की नज़रों में आ जाता था। लॉरेंस को प्यार तो होना ही था, क्योंकि शुरुआत के दिनों में कहा जाता है कि लॉरेंस बिश्नोई अपराधी किस्म का लड़का तो नहीं था और न ही वह किसी से कोई लड़ाई झगड़ा करता था। उसका पिता हरियाणा पुलिस में नौकरी करते थे और उनके पास अच्छी खासी जमीन थी, जिसकी कीमत करोड़ों में थी। ऐसे में लॉरेंस बिश्नोई को पैसे रुपये की भी कोई दिक्कत नहीं थी। वह हमेशा से रईसी की लाइफ जीता था, इसलिए मोहब्बत भी बेइंतहा की। इसके बाद लॉरेंस कॉलेज पहुंचा, जहां उसने राजनीति में अपना हाथ जमाने की कोशिश की। उसने student organisation of Punjab university नाम का एक छात्र संगठन बनाया, जिसे शॉर्ट में एसओपीयू कहा जाता था। जब कॉलेज में छात्र संघ चुनाव हुए तो लॉरेंस ने भी अपनी किस्मत आजमाई और छात्र संघ अध्यक्ष का चुनाव लड़ा, लेकिन वह चुनाव हार गया। लेकिन इन चुनावी जंग के बीच लॉरेंस की काजल भी आ गई। जब विरोधी चुनाव जीत गया तो दोनों गुटों में जमकर लड़ाई रहने लगी, जिसके बाद लॉरेंस बौखला गया और रिवॉल्वर खरीद ली। हार के बाद भी लॉरेंस बिश्नोई कॉलेज में अपना दबदबा बनाना शुरू कर दिया। चुनाव के बाद आए दिन लॉरेंस के गुट और विरोधियों के बीच झड़पें होने लगीं। 2011 में दोनों गुटों में जमकर फायरिंग भी हुई। दोनों गुटों में आपस में काफी झगड़ा शुरू हो गया। इसी दौरान विरोधी गुट ने लॉरेंस की गर्लफ्रेंड काजल को भी निशाना बना लिया और कहा जाता है कि विरोधियों ने लॉरेंस की गर्लफ्रेंड को आग के हवाले कर दिया था और उसकी गर्लफ्रेंड को जिंदा जला दिया था। लेकिन इसी घटना ने लॉरेंस की दुनिया पलट कर रख दी थी। लॉरेंस इस घटना से इतना बड़ा झटका लगा था कि काजल की मौत के बाद लॉरेंस अपराध की दुनिया में चला गया। उसने अपनी खरीदी रिवॉल्वर से कई छात्र नेताओं की हत्याएं की। लॉरेंस पर खालिस्तानी संगठन से जुड़े होने के भी आरोप लगते रहे हैं। वह आम लोगों का समर्थन जुटाने के लिए तरह तरह के हथकंडे अपनाने लगा। उस पर युवाओं को बरगलाने के भी आरोप लगते रहे हैं। तो ऐसे एक पुलिस कांस्टेबल का बेटा पहले प्यार में पड़ा, फिर बना एक बड़ा गैंगस्टर।